Hello and welcome to Gradeup Study. तो स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि अभी लोकसभा के इलेक्शन आने वाले हैं, तो जो आचार संहिता है वो लग चुकी है और इस आचार संहिता से क्या-क्या प्रभाव अभी आपको देखने को मिलेंगे हिमाचल प्रदेश में, तो उसके बारे में अब हम बात करेंगे। तो यहाँ पे न्यूज़ सामने आ रही है कि आचार संहिता की अभी क्या-क्या मार हिमाचल प्रदेश के विद्यार्थियों को झेलनी पड़ेगी। सबसे पहले आपको बताई है कि HRTC Conductor का जो रिजल्ट है वो आ चुका है और Gradeup Study के 42 एस्पिरेंट जो है वो सिलेक्ट हो चुके हैं अभी के डेटा के अनुसार। ठीक है, तो उन सभी को सबसे पहले वेरी वेरी कंग्रेचुलेशंस। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे कि ज्वाइनिंग लेटर आप सभी का कब आएगा। देखिए, ज्वाइनिंग लेटर भी अभी आपको नहीं आएगा, इसके लिए अभी आपको वेट करना पड़ेगा जून तक। ठीक है, क्योंकि एचआरटीसी डिपार्टमेंट में अभी आपको पता है कि ड्राइवर की भी भर्ती चली हुई थी। ठीक है, और ड्राइवर का तो अभी टेस्ट चला हुआ था, फिजिकल टेस्ट चला हुआ था, तो वो भी अभी कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो यहाँ पे लिखा भी हुआ कि एचआरटीसी को न ड्राइवर मिले हैं और न कंडक्टर मिले हैं। वैसे तो कंडक्टर का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन ज्वाइनिंग लेटर जो है वो अभी आपको जून तक देखने को मिलेंगे। ठीक है, और जिन वैकेंसीज का भी रिजल्ट आना बाकी है तो वो भी अभी जून के बाद ही आपको देखने को मिलेगा, यानी कि जून तक आपको देखने को मिलेगा। तो जून तक का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन कुछ, यानी कुछ तो नहीं है, मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट ऐसे हैं जो कि पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि पुलिस कांस्टेबल की भर्ती कब आएगी और पटवारी की भर्ती कब आएगी। ये मोस्ट दो ऐसे एग्जाम हैं जिनकी तैयारी काफ़ी सारे एस्पिरेंट करते हैं। तो मैं आप सभी को बता दूं कि पुलिस और पटवारी भर्ती के लिए भी अभी आपको जून तक का वेट करना पड़ेगा, यानी कि आने वाले दो महीने तक कोई भी नोटिफिकेशन आपको नहीं देखने को मिलेगी। ठीक है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको डिमोटिवेट करने नहीं आया हूँ। देखो क्या होता है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन पे हमारा कोई भी जो है वो कंट्रोल नहीं होता है। जैसे कि अभी दो महीने कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आएगी, तो आपके पास अभी दो ऑप्शन है, या तो फिर आप टेंशन में आके दो महीने अपने वेस्ट कर लीजिए, या फिर इन दो महीनों का सदुपयोग करिए। सदुपयोग कैसे? आप सभी को पता है कि काफ़ी कंपटीशन है हमारे हिमाचल प्रदेश में। अगर मैं HRTC Conductor की ही बात करूं तो हमारे ऐसे ऐसे एस्पिरेंट हुए हैं इसमें सिलेक्ट जो कि एक साल तक Gradeup Study के साथ जुड़े हुए हैं, अभी भी जुड़े हुए थे। तो इतना टाइम लग जाता है किसी भी सरकारी नौकरी को पाने के लिए, चाहे वो HRTC Conductor हो, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो पटवारी ही क्यों ना हो। तो इन दो महीनों का आपको सदुपयोग करना है और अपनी तैयारी को और बेहतर करना है। ठीक है, और आपको पता भी है कि Gradeup Study के दो बैचेस अभी स्टार्ट हो चुके हैं, मिशन वर्दी पुलिस कांस्टेबल के लिए और एचपी पटवारी के लिए भी हमारा जो बैच है पटवारी 2024 के नाम से, तो वो भी आपको मिल जाएगा हमारे एप्लीकेशन में। तो तैयारी हम सभी अच्छे से कर रहे हैं, तो आप भी कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन कुल मिला के बात यह है कि अभी जितनी भी यहाँ पे जो नियुक्तियाँ होने वाली हैं, रिजल्ट आने वाला है या फिर नोटिफिकेशन आने वाली है, तो उनके लिए अभी आपको जून तक का वेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो बाकी जैसे कि आपको पता है कि अभी टीजीटी जेबीटी कमीशन के लिए भी काफ़ी सारे एस्पिरेंट इंतज़ार कर रहे हैं, तो उनको भी अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। मैं मानता हूं कि काफ़ी टाइम से इनकी वैकेंसीज आई नहीं है, लेकिन अभी आपको दो महीने और इंतज़ार करना पड़ेगा।
ठीक है। और एच पी आर सी ए भी अभी तक ठीक है स्टार्ट कर दिया गया है, लेकिन नोटिफिकेशन जो है अभी आपको इलेक्शन के बाद ही वहाँ पे भी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो बस यही बात आपको बतानी थी। तो बस ये है कि दो महीनों का सदुपयोग करिए और टेंशन की बात नहीं है, मानता हूँ कि टेंशन है लेकिन टेंशन को लेना नहीं है, जस्ट उसका सदुपयोग करना है, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं किसी और क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।